नमस्कार दोस्तों, Apni Post में आपका एक बार फिर से स्वागत है। ट्रैन में सफ़र के दौरान अगर आपके पास लोअर बर्थ है तो जानिए कब आप सीट पर सो सकते हैं और बाकी वक्त आपको साथी यात्रियों को बैठाना होगा, इसके बारे में क्या नियम है। आपको बता दें कि ट्रैन में सफ़र के दौरान अगर आप रेलवे कोच की बात करें तो उसमें तीन सीटें होती हैं, अपर बर्थ, मिडिल बर्थ और लोअर बर्थ। ऐसे में अगर आपके पास लोअर बर्थ है तो आपको मिडिल बर्थ वाले को और अपर बर्थ वाले को अपनी सीट पर बैठाना होगा। इसके लिए क्या नियम है ये आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। नियम ये है कि अगर मिडिल बर्थ वाले यात्री आपकी सीट पर बैठना चाहें तो रात 10 बजे से सुबह के 6 बजे तक आप उनको सीट पर बैठने के लिए मना कर सकते हैं। इसके अलावा आपको उन्हें अपनी सीट पर बैठाना होगा। रात के 10 बजे के बाद मिडिल बर्थ लगाई जा सकती है और सुबह के 6 बजे तक मिडिल बर्थ को लगाया जा सकता है। इसके बाद के समय में यानी कि सुबह के 6 बजे से रात के 10 बजे तक मिडिल बर्थ और अपर बर्थ वाले अगर चाहें तो वह लोअर बर्थ पर बैठ सकते हैं। आपको बता दें कि रेलवे ने इस विवाद से बचने के लिए इस नियम को लागू किया है ताकि सबका सफ़र सुगमय बन सके। मिडिल वाल, मिडिल बर्थ वाले यात्री रात को 10 बजे से पहले और सुबह 6 बजे के बाद अपनी बर्थ को खोलने के लिए प्रतिबंधित हैं। आपको बता दें कि अगर साइड अपर लोअर बर्थ है तो उसमें भी यही नियम लागू होता है। अगर साइड अपर वाला साइड लोअर बर्थ पर बैठना चाहे तो वह भी रात के 10 बजे से सुबह के 6 बजे के बाद इस बर्थ पर बैठ सकता है। अगर कोई आपको इस नियम की अवहेलना करता हुआ दिखता है तो आप उसकी शिकायत टीटी से कर सकते हैं। वह रेलवे पुलिस के माध्यम से इस समस्या का समाधान निकाल सकते हैं। हम आशा करते हैं ये जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।